Hello students, good morning. Myself Neha, I am your EVS teacher. Students, हमने अपनी लास्ट क्लास में चैप्टर पढ़ा था Our Family. Our Family हमारा परिवार। इसके अंदर हमने पढ़ा था तीन टाइप की फैमिली होती है, थ्री टाइप की फैमिली होती हैं। कौन कौन सी फैमिली होती है देखिए, स्मॉल फैमिली जिसे हम कहते हैं छोटा परिवार, जिसमें मम्मी पापा और दो बच्चे होते हैं, वो हमारी होती है small family. Second big family, बड़ा परिवार जिसमें मम्मी पापा होते हैं और दो से ज़्यादा बच्चे होते हैं, वो हमारी होती है बिग फैमिली। एंड लास्ट हमारी जॉइंट फैमिली, ऐसा परिवार जिसे हम संयुक्त परिवार कहते हैं, मिला जुला परिवार कहते हैं, जिसमें हमारे सारे फैमिली मेम्बर्स एक साथ रहते हैं, मम्मी पापा दादा दादी चाचा चाची और बच्चे। तो हमने कितने टाइप की फैमिली पढ़ी है बेटा? स्मॉल फैमिली छोटा परिवार, बिग फैमिली बड़ा परिवार, जॉइंट फैमिली संयुक्त परिवार। आज मैंने इससे रिलेटेड आपको एक्टिविटी कराई थी। आपको मैंने Our Family से रिलेटेड रिलेशन नेम कराए थे। रिलेशन नेम क्या होते हैं? जो हमारे परिवार में रहते हैं, जो हमारे रिश्तेदार होते हैं, वो रिलेटिव्स होते हैं, वो रिलेशन नेम होते हैं जिनसे हमारा कोई रिश्ता होता है। ठीक है, तो चलिए आज एक्टिविटी के तौर पर हमने कुछ क्वेश्चंस किए लाइव में, मैं आपको एक बार बता देती हूँ। M Y my, F A T H E R S father's, my father's father is my, मेरे पापा के पापा, मेरे पापा के पापा मेरे कौन हैं? तो आपके पापा के पापा बेटा आपके कौन लगते हैं? पापा के पापा होते हैं ग्रैंडफादर, दादाजी। ओके, तो इसका आंसर आएगा grandfather. G R A N D grand, F A T H E R father. सभी को पता होना चाहिए कि पापा के पापा को क्या कहते हैं। वो दादाजी होते हैं, इंग्लिश में उन्हें ग्रैंडफादर कहते हैं। Okay, next question, my father's mother is my, मेरे पापा की मम्मी मेरी क्या है? पापा के पापा दादाजी होते हैं, ग्रैंडफादर होते हैं, पापा की मम्मी ग्रैंड मदर होती है, दादी जी होती हैं। ओके, तो यहाँ पर आंसर आएगा grandmother. G R A N D grand, M O T H E R mother, grandmother. Okay, पापा के पापा ग्रैंडफादर, दादाजी, पापा की मम्मी ग्रैंड मदर, दादी जी। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
My father's brother is my, मेरे पापा के भाई मेरे कौन लगते हैं? फादर्स ब्रदर, पापा के भाई। तो पापा के भाई कौन होते हैं बेटा? पापा के भाई होते हैं चाचा जी, जिन्हें हम इंग्लिश में कहते हैं uncle. U N C L E, uncle. पापा के भाई अंकल, चाचा जी। Okay, next, my father's son is my, मेरे पापा का बेटा। My father's son is my, पापा के बेटे कौन है मेरे? आप भी पापा के बच्चे हो, बेटा या बेटी। तो पापा का जो बेटा होता है वो आपका कौन लगेगा? भाई लगेगा। तो आपका इसका आंसर आएगा brother. Okay, B R O T H E R, brother. पापा का बेटा brother. Last, my uncle's wife is my, मेरे अंकल की बीवी मेरी क्या लगती है? अंकल की वाइफ आपकी क्या लगेंगी? आंट, चाची। अंकल चाचा जी और आंट चाची। A U N T, aunt. एक बार मैं आपको रिवाइज करा रही हूँ। First, my father's father is my, मेरे पापा के पापा मेरे ग्रैंडफादर हैं। My father's mother is my, मेरे पापा की मम्मी ग्रैंड मदर, दादी जी। My father's brother is my, मेरे पापा के भाई अंकल, चाचा जी। My father's son is my, मेरे पापा का बेटा मेरा भाई लगता है, brother. My uncle's wife is my, मेरे अंकल की वाइफ मेरी आंट है। सभी बच्चे इन क्वेश्चंस को लर्न करेंगे। आपको अपने रिलेशंस पता होने चाहिए और स्पेलिंग भी लर्न होनी चाहिए। आपको अपनी स्क्रैप फाइल में एक फैमिली ट्री बनाना है, मींस आपको एक फैमिली पिक्चर चिपकानी है जिसमें आपके सभी फैमिली मेम्बर्स होने चाहिए और ये एक्टिविटी आपको अपनी स्क्रैप फाइल में भी करनी है। Okay, thank you.